Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ इंस्टेंट रवा के appam की recipe. आज हम एकदम इंस्टेंट रवा appam बनाने वाले हैं, जिनमें आपको बहुत कम चीज़ों का यूज़ करना पड़ेगा। एकदम इंस्टेंट, सॉफ्ट, स्पंजी और एकदम जालीदार आपके appam बन के तैयार होंगी। बहुत इंस्टेंट बन जाते हैं, आप एक बार बना के जरूर ट्राई करिएगा। breakfast के लिए तो बेस्ट recipe है, टेस्टी भी है, हेल्दी भी है और साथ में बहुत कम मेहनत के साथ ये बन जाती है। तो चलिए ये रवा के appam का नाश्ता बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमने लिया है पोहा। पोहा जो है वो वन थर्ड कप है। इसके बाद इसे हमें अच्छे से पानी से वॉश कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने एक कप पानी डाला और अच्छे से रब करके हम जितना भी डस्ट पार्टिकल्स है पोहे के वो निकाल देंगे। तो यहाँ पे जो पोहा है उसका मैंने पानी बदल दिया है। ये देखिए, अभी हम इसे दस मिनट रखा रहने देंगे और दस मिनट बाद इसका पानी निकालेंगे, जिससे कि पोहा एकदम बढ़िया से फूल जाएगा, इसका बैटर एकदम स्मूथ बनेगा। तो अभी पोहा में ऐड करेंगे सूजी। तो एक कप के करीब हमने सूजी ली है। इसके बाद दही, दही भी हमने एक कप लिया है। सेम क्वांटिटी में लेना है सूजी और दही। इसके बाद लिया है एक कप पानी। तो यहाँ पे आधा कप मैंने पहले डाला, मिक्स कर लेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी हम चेक कर लेंगे और आधा कप बाद में डाल दें। तो यहाँ पे सूजी जो है वो काफी ज्यादा पानी को एब्जॉर्ब कर लेती है, इसीलिए पानी आपको थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। इससे आप कंसिस्टेंसी पता कर सकते हैं। तो अभी ये देखिए जो हमारा मिक्स है तैयार हो चुका है। अभी इसे हमें रख देना है जिससे कि सूजी जो है वो अच्छे से फूल जाए। तो इसमें करीबन आपको दस मिनट लगेंगे। दस मिनट बाद ये देखिए जो हमारा बैटर है वो तैयार है। ये देखिए थोड़ा सा मिक्स कर लेती हूँ और अभी इसकी कंसिस्टेंसी एकदम बराबर है। अब इसमें जाएंगे कुछ मसाले। मसालों में ज्यादा मसाले नहीं डालने हैं, केवल नमक डालना है, हींग डालना है दो पिंच, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। चीनी डालना है एक चम्मच और अच्छे से मिक्स कर लेना। बस इतने ही मसाले डालने हैं क्योंकि इसे हम अक्सर चटनी के साथ खाते हैं या फिर सांभर के साथ, इसीलिए इसमें ज्यादा मसाले नहीं लगते। तो ये देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। आप चाहें तो यहाँ पे चीनी का पाउडर भी यूज कर सकते हैं या फिर सिंपल चीनी यूज करें, क्योंकि हमें इसे पीसना है। तो यहाँ पे एक मैंने ग्राइंडिंग जार लिया है, छोटा वाला जार लीजिएगा, उससे एकदम महीन इसका पेस्ट बनके तैयार होगा। इसके बाद थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो यहाँ पे दो तीन चम्मच मैंने पानी डाला, जिससे कि इसकी कंसिस्टेंसी परफेक्ट आ जाएगी, एकदम स्मूथ इसका बैटर बनके तैयार होगा। और यहाँ पे ये देखिए जो हमारा बैटर है बनके तैयार है और इसकी आप देख सकते हैं कंसिस्टेंसी एकदम स्मूथ है। अब हम इसे ट्रांसफर कर लेंगे एक बड़े बाउल में और इसके बाद ये देखिए कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा देती हूँ, एकदम इस तरह की होनी चाहिए, यानी कि जैसे हम डोसा वगैरह बनाते हैं बिल्कुल वैसी कंसिस्टेंसी। अब इसमें जाएगा इनो। तो यहाँ पे एक सैशेट इनो डाल देंगे और इसे एक्टिव करने के लिए हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे दो चम्मच मैंने पानी डाला, अच्छे से मिलाएंगे। आपको ये बिल्कुल एंड में डालना है, जब हम इसके appam बनाना स्टार्ट करेंगे तभी आपको डालना है, पहले से डाल के मत रखिएगा वरना अच्छी जाली नहीं आती है। और इसके बाद अब हम चलते हैं appam बनाने के प्रोसेस में।
तो इसके लिए तवे पे थोड़ा सा ऑयल डालें। तो यहाँ पे एक चम्मच ऑयल डाला मैंने। इसके बाद इसे हम अच्छे से तवे पे फैला देंगे। थोड़ा सा राई डाल देंगे, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। और इसके बाद जब अच्छे से तवा गर्म हो जाएगा, फ्लेम को लो कर लेंगे और ये हम डाल देंगे। ज़्यादा स्प्रेड नहीं करेंगे, आप बीच में ही डाल देते हैं तो ये अपने आप ही पूरे में फैल जाएगा। और अब यहाँ पे लगाएँगे लिड और इसे हम पकाएँगे लो फ्लेम पर करीबन दो से तीन मिनट, जब तक ये नीचे से अच्छी सी लेयर नहीं बन जाती। तो यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर ऑयल लगा देंगे, बिल्कुल दो से तीन बूंद ही ऑयल लगाना है, ज़्यादा ऑयल नहीं लगता इस नाश्ते को बनाने में। इसके बाद इसे हम पलट देंगे। तो ये देखिए नीचे की लेयर अच्छे से पक चुकी है, इसीलिए आसानी से ये पलट गया। आपको अच्छे से इसे पकने देना होगा, वरना अगर आपने कच्चा पलटा तब ये टूट जाएगा, क्योंकि इसमें मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होता है। दूसरे साइड भी पकाएँगे सेम टाइम ही, यानी दो मिनट। और इसके बाद ये देखिए हमारा जो appam है बनके एकदम तैयार है। दोनों साइड बहुत ही बढ़िया एक गोल्डन कलर आ चुका है। ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है, ना ही बहुत ज़्यादा ओवर कुक करना है। और अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बनाने में भी आसान है, टेस्ट में भी अमेजिंग है। इसे मैं सर्व करें टोमेटो के सॉस के साथ, आप चाहें तो इसे चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, नारियल की चटनी अगर आपको पसंद हो, या फिर सांभर के साथ भी इसे खाया जा सकता है। और ये देखिए कितना ज़्यादा स्पंजी बना है, एकदम जालीदार बना है। तो फ्रेंड्स आप ये नाश्ता बना के जरूर ट्राई करिएगा। ब्रेकफास्ट के लिए तो बेस्ट रेसिपी है, हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। तो आप ये एक बार जरूर ट्राई करें। और अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए गुड बाय।